नमस्कार मित्रों, मैं नीरज सक्सेना, फिजिक्स फैकल्टी। बच्चों, पिछले लेक्चर से वापस कंटिन्यू कर देता हूं। ये स्टोरी मैं सुना चुका था आपको। विद्युत क्षेत्र की अनुपस्थिति में चालक के अंदर मुक्त इलेक्ट्रॉनों की स्थिति ठीक वैसी होती है जैसी गैस पात्र के अंदर उपस्थित गैस के अणुओं की। जिस प्रकार पात्र में स्थित गैस के अणु न तो किसी निश्चित दिशा में एकत्रित होते, नहीं उनका कहीं अभाव होता। एग्जैक्टली विद्युत क्षेत्र की अनुपस्थिति में चालक के अंदर भी मुक्त इलेक्ट्रॉन उसी अवस्था में होते हैं, लेकिन विद्युत क्षेत्र आरोपित करने पर ये इलेक्ट्रॉन एक निश्चित दिशा में त्वरित होने लग जाते हैं, धनायनों से टकराते हैं, अर्जित गति ऊर्जा खोते हैं, क्षण भर के लिए इनकी गति अनियमित हो जाती है, उस समय उष्मीय ऊर्जा से गति करने लग जाते हैं, लेकिन विद्युत बल पुनः इन्हें त्वरित करता है और निश्चित दिशा में गति के लिए बाध्य करता है, पुनः ये गति ऊर्जा अर्जित करते हैं, फिर टकराते हैं, फिर वही कहानी रिपीट होती है। ठीक है ना? तो ये जो लास्ट लेक्चर था पिछला, उसका एंड था, यहीं से अब बात अपन चालू करेंगे, है ना? इससे साहब दो बातें निकलेंगी। पहली बात, माध्य मुक्त पथ, क्लियर, इसे लैम्डा से डिनोट करते हैं, एवरेज फ्री पाथ इसको इंग्लिश में कहते हैं। टक्करों का सीन आप देख ही चुके हैं, है ना? विद्युत क्षेत्र आरोपित करने पर मैंने पहले बता दिया, पहले टक्कर अप्रत्यास्थ, पहले टक्कर प्रत्यास्थ, बाद में अप्रत्यास्थ, है ना? तो सब दो क्रमागत टक्करों में एक के बाद दूसरी इलेक्ट्रॉन द्वारा तय की गई दूरी के औसत को माध्य मुक्त पथ कहते हैं। देखो साहब, इलेक्ट्रॉन जब चालक के अंदर चलेगा तो अनेक टक्करें करेगा। अब किन्हीं दो टक्कर के बीच में दूरी जैसे दो सेंटीमीटर हुई, आगे टक्कर में मान लीजिए दूरी तीन सेंटीमीटर हुई, आगे और टक्कर हुई, ये दूरी मान लीजिए पांच सेंटीमीटर हुई, फिर आगे टक्कर होती है मान लीजिए दूरी एक सेंटीमीटर हुई, फिर टक्कर होती है, फिर मान लीजिए दूरी दस सेंटीमीटर हुई। तो साहब एक टक्कर, दो टक्कर, तीन टक्कर, चार टक्कर, पांच टक्कर, दो सेंटीमीटर प्लस तीन सेंटीमीटर पांच और पांच दस सेंटीमीटर, दस और एक ग्यारह सेंटीमीटर, ग्यारह और दस इक्कीस सेंटीमीटर। तो कुल दूरी कितनी? इक्कीस सेंटीमीटर। कितनी टक्कर है? पांच। ठीक है साहब, तो ये हो गया साहब चार पॉइंट दो पांच या जो भी मतलब है ना, चार पॉइंट टू जीरो सेंटीमीटर।
इसे कहेंगे अपन माध्य मुक्त पथ। मैंने भी ये बोला, दो क्रमागत टक्करों के मध्य तय की गई दूरी के औसत को, क्योंकि टक्करें बहुत सारी हो रही हैं, माध्य मुक्त पथ कहते हैं। अब मेरा ख्याल है समझ गए होंगे आप। सिंपली आप देखें तो मैंने आपको बता दिया अनेक टक्करें होती हैं, मुक्त पथ सब में अलग-अलग होता है, कोई में दो सेंटीमीटर, कोई में तीन सेंटीमीटर, तो दो टक्करों के बीच तय की गई दूरी कहीं दो है, कहीं तीन है, कहीं पांच है, इन सबको जोड़कर औसत निकाल दिया तो उसे क्या कहेंगे, माध्य मुक्त पथ। ठीक है ना। चलो पेज चेंज करते हैं। अब आता है सब नेक्स्ट, विश्रांति काल। विश्रांति काल, टाइम ऑफ रिलैक्सेशन है ना, इसको माध्य संघट, संघट काल भी कहते हैं, है ना। तो आप इसको टाइम ऑफ रिलैक्सेशन इंग्लिश में कहें, विश्रांति काल और माध्य संघट काल आप हिंदी में कहें, इससे दर्शा देते हैं अपन टो से। काल है, समय है। जो परिभाषा अभी सुनाई थी वही परिभाषा है। अब भी टक्करें कर रहा है, हर टक्कर में लगा समय एक जैसा तो होगा नहीं कि हर टक्कर दो सेकंड में हो रही हो या हर टक्कर पांच सेकंड में हो रही हो। तो साहब माध्य मुक्त पथ या मुक्त पथ तय करने में या दो क्रमागत टक्करों के मध्य दूरी तय करने में लगे समय के औसत को माध्य संकट काल या विश्रांति काल कहते हैं। जैसे मैंने अभी आपको दिखाया लास्ट पेज पर, सब अलग-अलग में डिस्टेंस अलग-अलग है तो अलग-अलग में समय अंतराल भी अलग-अलग होगा। तो अपन ये कह रहे हैं मुक्त तय करने में लगे समय का औसत, है ना। एक बात यहां पर आप मोटे तौर पर समझ लीजिए कि जब आप धारा के प्रवाह का इमेजिनेशन ले रहे हैं, उसकी वस्तु स्थिति ले रहे हैं, तो फिर आप ध्यान रखें कि चालक के अंदर इलेक्ट्रॉन की अकेली टक्करें नहीं हुआ करती, बल्कि खूब सारी टक्करें होती हैं। तो साहब आप अकेली टक्कर की तो बात कर ही नहीं सकते। आपके पास दो फेनोमिनाज होंगे, या तो एक इलेक्ट्रॉन लीजिए, उसकी अनेक टक्करों की बात कीजिए, जैसे एन टक्करें ले ली, यह भी फेनोमिना आप दिमाग में बिठा के चलिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। या आप ये सोच लीजिए कि एन इलेक्ट्रॉन है, खूब सारे, उनकी एक टक्कर की चर्चा कर लीजिए, बात तो वही है, बात तो वही है, कंसेप्ट वही है। अब आप दोनों में से कोई सा भी फेनोमिना लेके धारा को समझना प्रारंभ करें, है ना जब। तो सब दो क्रमागत टक्करों में लगे समय के औसत को माध्य संकट काल या विश्रांति काल टो कहते हैं। क्लियर? यदि मुक्त इलेक्ट्रॉन का वर्ग माध्य मूल वेग वीआरएमएस है तो काल यानी विश्रांति काल, काल बराबर अपन जानते हैं दूरी बटा समय। अब अनेक टक्करों में तय की गई दूरी को तो क्या कहा जा रहा है? माध्य मुक्त पथ है ना, सॉरी दूरी बटा वेग है ना। अनेक टक्करों में लगे समय को तो क्या कह रहे हैं अपन? माध्य मुक्त पथ कह रहे हैं, ये वेग है ना साहब। और इलेक्ट्रॉन के या मुक्त इलेक्ट्रॉन के वेग को क्या बोल रहे हैं अपन? वीआरएमएस। तो सीधा सीधा बात है टो बराबर लैम्डा अपॉन वीआरएमएस। ठीक है साहब, छोटी सी इसकी चर्चा समझ लीजिए। जब आप चालक को ताप प्रदान करेंगे या चालक को उष्मा देंगे तो उष्मा देने पर इलेक्ट्रॉन की गति की तीव्रता में वृद्धि होगी और माध्य संकट काल या विश्रांति काल टो में कमी होगी। यह बात अपने जहन में रखें कि जब आप चालक को उष्मा देते हैं या ताप प्रदान करते हैं तो इलेक्ट्रॉन की गति की तीव्रता मतलब वीआरएमएस में वृद्धि होती है और वीआरएमएस में वृद्धि के कारण विश्रांति काल टो में कमी होती है। विश्रांति काल टो दो बातों पर ही निर्भर करता है। नंबर वन, पदार्थ की प्रकृति, है ना साहब, पदार्थ की प्रकृति। कॉपर है, एल्यूमिनियम है, आयरन है, अलग-अलग धातु हैं, सब में डेंसिटी अलग-अलग है। डेंसिटी का मतलब मॉलिक्यूल का भराव सब में अलग-अलग है, और जब मॉलिक्यूल का भराव सब में अलग-अलग है तो स्वाभाविक है सब में मुक्त पथ यानी क्रमागत टक्करों में तय की गई दूरी भी अलग-अलग है, और जब दूरी अलग-अलग है तो स्वाभाविक है दूरी तय करने में लगा समय भी अलग-अलग होगा। तो साहब टो एक तो डिपेंड करता है पदार्थ की प्रकृति पर, यह बिल्कुल ध्यान रखना पड़ेगा आपको ना। दूसरा ताप पर, ताप पर कैसे निर्भर करता है वो तो आपको सामने दिखाई दिया कि ताप बढ़ने से इलेक्ट्रॉन की गति की तीव्रता बढ़ती है और इलेक्ट्रॉन की गति की तीव्रता बढ़ने से विश्रांति काल और माध्य संकट काल में कमी होती है। इसके बारे में मैं पुनः बता दूं कि टो दो बातों पर निर्भर करता है, नंबर वन पदार्थ की प्रकृति पर, नंबर टू ताप पर, है ना साहब। कैसे वो समझा।
अब बच्चों इसको आप पहला इंपॉर्टेंट टॉपिक मानिए, एकेडमिक वाले बच्चों विशेष ध्यान दें। ये टॉपिक पहले भी कई बार पूछा गया है, तो मैंने आपसे पहले चर्चा में किया था कि इंपॉर्टेंट तो पांच आठ टॉपिक ही निकलेंगे। अब अपन ने इतना ये दो दूसरा लेक्चर होने जा रहा है, अभी तक कोई टॉपिक इंपॉर्टेंट नहीं, सब बेसिक है। आप धारा का बेसिक पढ़ने जा रहे हैं तो ये चीजें तो आपको पहले से समझ के रखनी जरूरी है, ठीक है साहब। इंपॉर्टेंट, अब आ जाइए साहब, इंपॉर्टेंट टॉपिक को मैं लिख देता हूं, अपवहन या अनुगमन वेग, अंग्रेजी में इसे कहते हैं ड्रिफ्ट वेलोसिटी, है ना। इसलिए इसको दर्शाया जाता है वीडी के द्वारा। अब डी छोटा लिख लो, बड़ा लिख लो, यह आपकी इच्छा है, है ना। वीडी के द्वारा इसको दर्शाते हैं, ठीक है साहब। सारा सीन आपको बताया जा चुका है, विद्युत क्षेत्र की अनुपस्थिति और विद्युत क्षेत्र की उपस्थिति का। इसलिए मैंने पिछले लेक्चर का जो एंड था वो आपको यहां पे स्टार्ट में दिखाया। और मैंने आपसे पिछले लेक्चर के लास्ट में कहा भी था कि आप विद्युत क्षेत्र लगाने पर जो इलेक्ट्रॉन को ये चलने को अज्यूम करें तो दो तरीके मैंने आपको, एक तो पहाड़ की चोटी वाला बताया था, एक मैंने आपको बिल्कुल सरल तरीका जो आपको रूटीन में देखने को मिलता है कि एक हैवी ड्रिंक करने वाला व्यक्ति जो मदहोश होता है वो जो चलता है, बस समझ लीजिए कमोबेश मुक्त इलेक्ट्रॉन भी विद्युत क्षेत्र लगाने के बाद वैसे ही चल रहा है। वो व्यक्ति भी अपने गंतव्य को पहुंचेगा, इलेक्ट्रॉन भी एक से दूसरे सिरे को पहुंचेगा, लेकिन टाइम निर्धारित नहीं है, है ना। तो कहने का मतलब वही चीज आप यहां अज्यूम करके चलें। अब सब वेग जो पढ़ रहे हैं आप, तो विद्युत क्षेत्र लगाने से तो पहले वे औसत वेग जीरो है ही सही, तो स्वाभाविक है उसकी बात तो की ही नहीं जा रही होगी। वेग यहां पर आएगा तो विद्युत क्षेत्र लगाने के बाद ही आएगा। विद्युत क्षेत्र लगाने के बाद दो प्रकार की गतियां हो रही हैं, एक तो अनियमित गति, टकराने के बाद जब इलेक्ट्रॉन अपनी काइनेटिक एनर्जी को खो देता है उस समय की गति को कह रहे हैं अपन अनियमित गति, और ये तंगे खाकर स्प्लिट हो जाना, सरक जाना, इसको कहते हैं अपवहन गति। तो कहने का मतलब विद्युत क्षेत्र लगाने के बाद दो प्रकार की गतियां प्रेक्षित होती हैं।
एक तो धनायन से टकरा चुकने के पश्चात अनियमित गति, रैंडम मोशन, एक विद्युत क्षेत्र के त्वरित कराने के कारण स्प्लिट होना, सरकने वाली गति यानी अपवहन गति। तो सब ये है तो विद्युत क्षेत्र आरोपित करने के बाद ही। तो साहब इंपॉर्टेंट टॉपिक को अब डेफिनेशन पहले समझें। विद्युत क्षेत्र आरोपित करने के पश्चात या विद्युत क्षेत्र आरोपित करने के बाद मुक्त इलेक्ट्रॉन की अनियमित गति यादृच्छिक गति के दो, रैंडम मोशन के दो, वह अपवहन गति, सरकना, स्प्लिट होना, अपवहन गति दो प्रकार की होगी गति, के वेग के औसत को अपवहन वेग कहते हैं। अब पूरी फॉलो में समझाया था, विद्युत क्षेत्र आरोपित करने के पश्चात मुक्त इलेक्ट्रॉन की अनियमित व अपवहन गति के वेग का औसत अपवहन वेग कहलाता है। परिभाषा से इतना तो क्लियर है कि अपवहन वेग एक टक्कर से तो नहीं निकलेगा, क्योंकि औसत बोला है तो आपको अनेक टक्कर अज्यूम करनी पड़ेगी। उन अनेक टक्करों के वेग का औसत है अपवहन वेग। तो जब कैलकुलेशन करेंगे तो कैलकुलेशन में आप ध्यान रखिएगा। अपवहन वेग का मान बहुत कम, टेन की पावर माइनस थ्री, टेन की पावर माइनस फोर मीटर प्रति सेकंड की कोटि का होता है, इस रेंज का होता है। इतना कम क्यों होता है? इसका कारण आप मान सकते हो कि इलेक्ट्रॉन धनायनों से टकराकर अर्जित गति ऊर्जा बार-बार खोता जा रहा है। इलेक्ट्रॉन का बार-बार ऊर्जा खोते जाने के कारण यह वेग बहुत कम है, टेन की power minus three minus five range में। चलो साहब, ये तो डेफिनेशन बता दी। अब साहब इसका सिंपल कैलकुलेशन है ना साहब, मैं लेंथ में नहीं लूंगा पर समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से लूंगा, क्योंकि मुझे लगता है ये क्वेश्चन आता है कई बार। तो साहब विद्युत क्षेत्र आरोपित करने पर चालक के अंदर इलेक्ट्रॉन गति करते हैं, है ना। इस चालक के या इस विद्युत क्षेत्र के कारण चालक के अंदर उपस्थित इलेक्ट्रॉन का त्वरण A बराबर F अपॉन M, विद्युत बल के कारण त्वरित हुए तो F बराबर M A, यानी विद्युत बल ने इलेक्ट्रॉन को त्वरित किया है, तो M A given by electric force है ना। तो F E बराबर क्या लिखोगे आप?
Q E upon small M. आप यहां पर चालक की बात कर रहे हैं तो आप चालक की बात कर रहे हैं तो क्यू की जगह आप फ्रीली क्या लिख दीजिए, माइनस सी। इसलिए भाई अलग अन्य बातें करते होते तो, तो पहली समीकरण ये वाली ठीक है, लेकिन हम तो यहां चालक पर फोकस हैं, चालक पर फोकस हैं तो स्वाभाविक रूप से हम आवेश क्यू की जगह इलेक्ट्रॉन लिख दें अपॉन एम। ये सब पहली इक्वेशन, इस इक्वेशन से आपको साफ दिख गया होगा इलेक्ट्रॉन सदैव विद्युत क्षेत्र के विपरीत दिशा में त्वरित होते हैं, ए बराबर माइनस ई। तो त्वरण और विद्युत क्षेत्र दोनों विपरीत दिशा में होते हैं, समीकरण में साफ दिख रहा है। तो सब ये समीकरण बता रही है कि इलेक्ट्रॉन सदैव विद्युत क्षेत्र के विपरीत गति करते हैं। ठीक है साहब, ये बात तो क्लियर होगी, ये इलेक्ट्रॉन का त्वरण क्लियर। अब सब उष्मीय ऊर्जा से, क्योंकि टकरा टकरा के गति ऊर्जा तो खोएगा ना, लेकिन फिर भी इलेक्ट्रॉन मूव तो करेगा, तो हीट तो है ना, उष्मा तो है, क्लियर। तो सब यदि उष्मीय ऊर्जा से इलेक्ट्रॉन के प्रारंभिक वेग, अब मैं यहां पर अनेक इलेक्ट्रॉन अज्यूम कर लेता हूं, एन इलेक्ट्रॉन अज्यूम कर लेता हूं। मैंने आपसे कहा था दो फेनोमिना से चलना होगा आपको, या तो एक इलेक्ट्रॉन की अनेक टक्करें लें, वो भी कोई बुराई नहीं है, या अनेक इलेक्ट्रॉन की एक टक्कर लें, उसमें भी कोई बुराई नहीं है, है ना। तो मैं अनेक इलेक्ट्रॉन की एक टक्कर की बात कर रहा हूं, तो अपन उससे आसानी से समझ सकते हैं, शायद अच्छा आपके लिए रहे। तरीके तो दो हैं ना। तो सब उष्मीय ऊर्जा के कारण यदि इलेक्ट्रॉनों के प्रारंभिक वेग u1, u2, u3 dash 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 un, ये उष्मीय ऊर्जा के कारण प्रारंभिक वेग है ना, तो T tau one, tau two, tau three समय पश्चात इलेक्ट्रॉनों के वेग न्यूटन की प्रथम समीकरण से v1 बराबर प्रथम इलेक्ट्रॉन का u1 plus A tau one, ये पहले इलेक्ट्रॉन का, v2 बराबर इसका प्रारंभिक वेग u2 a, ये मुक्त पथ साहब इसका, या मुक्त पथ में लगा समय यानी जो विश्रांति काल है वो टो टू है। एन इलेक्ट्रॉन है तो एन में इलेक्ट्रॉन का वेग, अंतिम वेग कह दें इसको टो एन। दोबारा एक बार सुन ले, है ना। ऊष्मीय ऊर्जा से या ऊष्मीय ऊर्जा के कारण इलेक्ट्रॉनों के, मैं एन इलेक्ट्रॉनों की बात कर रहा हूं ना, इलेक्ट्रॉनों के प्रारंभिक वेग क्रमशः U one, U two, dash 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 U N हो, तो अंतिम वेग यानी कुछ समय पश्चात या टकराने के पश्चात, है ना, अंतिम वेग v1, v2, v3 को कैसे लिखेंगे? तो साहब प्रथम इलेक्ट्रॉन है, उसका माध्यम, इसका मुक्त पथ में ये सॉरी विश्रांति काल टो वन, दूसरे इलेक्ट्रॉन का विश्रांति काल अलग अलग का अलग अलग। तो ये सब मैंने इलेक्ट्रॉनों के वेग लिख दिए, है ना। अब क्योंकि वीडी क्या होता है साहब परिभाषा के अनुसार, वीडी परिभाषा के अनुसार अपन ने कहा है इलेक्ट्रॉनों के वेग के औसत को एन इलेक्ट्रॉन है अपवहन वेग कहते हैं। तो वीडी बराबर V1 plus V2 plus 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 Vn upon N, है ना। यानी वीडी, V1 की वैल्यू रखेंगे आप U1 plus A tau one, V2 की वैल्यू रखेंगे आप U2 plus A tau two, और इसी तरह UN plus A tau N, है ना, अपॉन एन। तो बच्चों देखो, एक बात यहां पर छोटी सी गौर करने वाली बात है कि जब हम अपवहन वेग की बात करते हैं तो यह निर्णय अनेक टक्करों से होगा, एक टक्कर से नहीं। या तो अनेक इलेक्ट्रॉनों की एक टक्कर से होगा या एक इलेक्ट्रॉन की अनेक टक्करों से, ठीक है ना। या VD is equal to, ये देखो U1 प्रारंभिक वेग, U2 plus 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 UN, है ना, इसको एक तरफ कर दें, सेपरेशन कर दिया ये N प्लस इधर A कॉमन आ रहा है और टो वन प्लस, सॉरी इस टॉप पे सब वेक्टर नहीं लगेगा, है ना, टाइम है ना, छोटी छोटी चीजें हैं पर याद आ जाती है, तुरंत आपके सामने करेक्शन कर देते हैं, टो एन अपॉन एन, ठीक है। अब इन पार्ट्स को देखिए ध्यान से, इसके बारे में मैंने पहले ही बोला था अभी हाल आपको कि ऊष्मीय ऊर्जा से इलेक्ट्रॉनों के वेग यादृच्छिक होते हैं, अनियमित होते हैं, उनके प्रवाह की दिशा निश्चित नहीं होती, जैसा विद्युत क्षेत्र की अनुपस्थिति में मैंने आपको सुनाया था। तो ऊष्मीय ऊर्जा से या ऊष्मीय ऊर्जा के कारण प्रारंभिक वेग विभिन्न दिशाओं में होने के कारण इनका औसत कितना होगा? जीरो, है ना। दोबारा इसको मैं समझाता हूं। ऊष्मीय ऊर्जा से या ऊष्मीय ऊर्जा के कारण प्रारंभिक वेग की दिशा निश्चित नहीं है, यानी यादृच्छिक है, है ना, इसलिए इनके, इनका औसत जीरो होगा। प्लस ए, है ना। ये सब अभी आपको डेफिनेशन इस आज के लेक्चर के शुरू में समझाया था। दो क्रमागत टक्करों में लगे समय के औसत को विश्रांति काल कहते हैं। तो ये विश्रांति काल ए की वैल्यू रख दीजिए एक्स से, ये एक्स से ए की वैल्यू रख दो, एक्स से वी डी बराबर ए की वैल्यू रख दी minus E E upon M into tau, यानी अपवहन वेग भी विद्युत क्षेत्र के विपरीत दिशा में होता है या विपरीत होता है। माइनस चिन्ह यहां भी आ रहा है, ये वेक्टर फॉर्म है, यह अपवहन वेग का डेरिवेशन है। इसको और छोटा भी कर सकते हैं, लेकिन आपको ये बेटर लगेगा, इसमें कोई ज्यादा एक दो लाइन बढ़ जाती है, पिछले वाले में थ्योरी ज्यादा लिखनी पड़ जाएगी, मेथड तो दो हैं, तो अपन थ्योरी को अवॉइड करें। और ये मेथड आपको जम ही रहा है, इसमें कोई ऐसा लगता ही नहीं है ना। ये दो नंबर का वेटेज इसका होता है, तो इसको खटाखट खींचाइए, है ना। इसका अगर इसको मॉडुलस फॉर्म में लिखें, मैग्नीट्यूड में लिखें, मैग्नीट्यूड में लिखेंगे तो स्वाभाविक रूप से अब हम सदिश का चिन्ह हटा देंगे और इसको ऐसे लिखेंगे, ठीक है ना। अपने वो रूप काम में आएगा, इससे मैं उसको समीकरण नंबर दे देता हूं एक, और ये समीकरण नंबर दो, दोनों को ही दो दे देता हूं, इसको भी और इसको भी, दोनों चीज तो एक ही है ना। तो ये अपवहन वेग। अब बच्चों फिलहाल आपको समझ में आएगा कि यार ये क्या धारा का बेसिक हुआ, थोड़ा वेट कीजिए, ये धारा का बेसिक ही है, लेकिन जैसे एक ट्रेन देखते हो आप, तो ट्रेन जब तक इंजन से न जुड़े ट्रेन के डब्बों का कोई महत्व नहीं है, वो खड़े रहेंगे।
एग्जैक्टली अभी मैं अपवहन वेग के बारे में ज्यादा बोलने वाला नहीं हूं, उसका रीजन है जब अपवहन वेग धारा से कनेक्ट होगा, आई से इसको जोड़ूँगा, फिर मेरे को बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी, फिर आप खुद ब खुद समझ जाएँगे कि इस अपवहन वेग की महिमा क्या है। है इंपॉर्टेंट। वीडी बराबर E E upon A into tau upon M, महत्व है, लेकिन अभी तक जब तक ये धारा से कनेक्ट नहीं तो मैं इसके बारे में कुछ भी बोलूं अभी आपको कोई खास फर्क पड़ने वाला नहीं है। इससे मैं अभी इस पर कोई टिप्पणी नहीं कर रहा। इसको मैं धारा से जोड़ूँगा, यानी धारा और वीडी के बीच संबंध लाऊँगा। जैसे वो संबंध लाऊँगा फिर मुझे कुछ कहना नहीं पड़ेगा, फिर आप खुद ब खुद समझ जाएँगे कि इस वीडी का क्या महत्व था, है ना। इसके बाद एक छोटा टॉपिक आएगा, कोई महत्वपूर्ण तो इसको नहीं मानेंगे अपन, गतिशीलता, मोबिलिटी, है ना साहब, गतिशीलता, मोबिलिटी ऑफ चार्ज कैरियर, यानी आवेश वाहकों की गतिशीलता, है ना। तो कोई विशेष नहीं, इसको मैं ज्यादा स्टे मतलब उसमें भी नहीं ले रहा हूं, मैंने आपको इंपॉर्टेंट लगाना बता ही दिया, मैं कहां कहां इंपॉर्टेंट लगाऊँगा। वीडी अभी आपने देखा ही है, एक बार और देख ले, है ना। वीडी में अगर देखें, हम चालक की बात कर रहे हैं तो वीडी तीन पदों पे डिपेंड कर रहा है, ई पर, एम पर, कैपिटल ई पर और टो पर। देखो ई फिक्स है, ई का मान 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन यानी माइनस उन्नीस कूलाम होता है, तो ई को सब जानते हैं। एम इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान है वो भी फिक्स है, 9.1 इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी वन के जी। तो साहब वीडी जिन चार बातों पे निर्भर कर रहा है उसमें से दो तो कांस्टेंट है, एक तो स्मॉल ई कांस्टेंट है और एक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कांस्टेंट है। तो वीडी अब आपके हिसाब से दो पे निर्भर कर रहा है, विद्युत क्षेत्र और टो पर, है ना। तो सब मैं कहता हूँ यदि ताप नियत है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, ताप नियत है, पदार्थ को तो हम नियत मानते हुए चले, हम बात ही चालक की कर रहे हैं, तो पदार्थ तो हमने नियत कर ही रखा है। ताप नियत है तो डेफिनेटली फिर टो क्या हो गया, नियत हो गया, क्योंकि टो दो ही बातों पर निर्भर करता है, प्रकार, पदार्थ की प्रकृति और ताप पर। तो पदार्थ तो हम चालक ही पढ़ रहे हैं, तो इसलिए उसको कांस्टेंट ही मान के चलें। तो टो दो बातों पर निर्भर करता है, पदार्थ की प्रकृति वो तो कांस्टेंट होगी। अब बचा क्या, ताप। अगर मैं ताप को भी नियत कर देता हूँ तो टो नियत हो गया। अब टो नियत हो गया तो इसका मतलब अब तीन चीजें नियत होगी, ई और एम नियत था इससे ही, टो नियत हो ही गया। तो अब वीडी directly proportional to E, है ना। मैं यहाँ फॉर्मूला एक बार और लिख देता हूं ताकि बार बार उधर नहीं जाना पड़े अपने को। E E upon M into tau, है ना। दो चीजों को आप इसमें कांस्टेंट ही रखते हुए चलेंगे, ये दोनों कांस्टेंट है। टो को मैंने अभी कांस्टेंट कर दिया, ये पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता था, तो पदार्थ की प्रकृति तो नियत है ही सही, है ना, और ताप पर निर्भर करता था, ठीक है ना, ताप मैंने नियत कर दिया। तो VD is proportional to E, यानी VD is equal to mu E, है ना। गतिशीलता का सिंबल म्यू है, है ना, वो मैं यहां लिख देता हूं, है ना। तो VD is equal to mu E, mu समानुपातिक स्थिरांक है जिसे आवेश वाहक की गतिशीलता कहते हैं। चालक के अंदर आवेश वाहक इलेक्ट्रॉन है, तो आप इलेक्ट्रॉन की गतिशीलता कहें, कोई टेंशन वाली बात नहीं, इन शब्दों में उलझने की जरूरत नहीं है। यानी म्यू बराबर VD अपॉन E, है ना। VD तो वेग है मीटर प्रति सेकंड, और ये जो है ये वोल्ट प्रति मीटर है, तो VD का मात्रक हो गया मीटर स्क्वायर प्रति वोल्ट इंटू सेकंड। एक बार और देख लें, VD यानी वेलोसिटी मीटर प्रति सेकंड, जो आपका ये है क्या नाम से विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र के दो मात्रक है, न्यूटन प्रति कूलाम एंड वोल्ट प्रति मीटर। तो मैंने वोल्ट प्रति मीटर लिख दिया है ना, इसको आप चेक कर लेना, तो मीटर स्क्वायर बटा वोल्ट इंटू सेकंड हो गया। एक बार मैं चेक कर लेता हूं कि वोल्ट प्रति मीटर, वोल्ट का मतलब जूल बटा कूलाम प्रति मीटर, जूल यानी न्यूटन इंटू मीटर बटा कूलाम है, ठीक है, अ, मीटर न्यूटन प्रति वोल्ट, ठीक है साहब, एक ही बात है। मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा था तो मैंने अपने को सेटिस्फाई कर लिया, आपको सेटिस्फाई करने की नहीं था, लेकिन मात्रक में कई बार छोटा मोटा कंफ्यूजन हो जाता है, ठीक है ना। आ जाओ वापस कंटिन्यू। अब अपन यहां से डेफिनेशन बोल दें, चालक के अंदर इलेक्ट्रॉन के अपवहन वेग वह चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र का अनुपात नियत ताप पर नियतांक होता है, जिसे इलेक्ट्रॉन की गतिशीलता कहते हैं। म्यू बराबर वीडी अपॉन ई। एक छोटा सा मसला इससे हल हो सकता है। वीडी का मान यहां से रखिए, म्यू बराबर VD upon E, VD upon E का मान रखेंगे तो क्या आएगा, ई टो अपॉन एम, यही है वीडी अपॉन ई का मान, आप इसमें से निकाल लीजिए, है ना। यानी mu is proportional to one upon M. ये एक छोटा सा जवाब आपको कहीं देने पड़ सकता है। जैसे आपसे कोई पूछे कि भाई द्रव के पास दो आवेश वाहक हैं, गैस के पास दो आवेश वाहक हैं, अर्धचालक के पास दो आवेश वाहक हैं, फिर भी धातुएं बाजी क्यों मार गई? तो साहब धातु के पास जो आवेश वाहक है उसका द्रव्यमान सबसे कम है, और हम जानते हैं गतिशीलता द्रव्यमान के व्युत्क्रमानुपाती होती है। तो हम देखें तो धातुओं के पास जो आवेश वाहक है वो मुक्त इलेक्ट्रॉन है, और मुक्त इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान सबसे कम है, इसलिए धातुओं में आवेश वाहक की गतिशीलता अधिक होने के कारण धातुएं सुगमता से धारा प्रदान करती हैं। दोबारा ध्यान से समझें, ये सब इसका एक रूप निकाला, वीडी अपॉन ई यहां से रखिए, ई को इधर शिफ्ट कर देंगे आप, ये VD upon VD upon E, तो ई टो अपॉन एम आ जाएगा। ये इससे अपने को जो दिखा वो इधर लिख देता हूं, इससे अपने को दिखा mu is proportional to one upon M, यानी आवेश वाहक की गतिशीलता, चालक कहें तो इलेक्ट्रॉन की गतिशीलता कहो, क्योंकि चालक में तो आवेश वाहक इलेक्ट्रॉन ही है, तो इलेक्ट्रॉन की गतिशीलता या आवेश वाहक की गतिशीलता द्रव्यमान के व्युत्क्रमानुपाती होती है। अब आपसे कोई क्वेश्चन पूछता है कि द्रवों के पास आवेश वाहक दो हैं, गैसों के पास दो हैं, अर्धचालक के पास दो हैं, धातुओं के पास तो एक ही है, फिर धातु इतनी अच्छी चालक क्यों है? तो अब आप जवाब दे देना, जो आवेश वाहक धातु के पास है उसका द्रव्यमान सबसे कम है, यानी मुक्त इलेक्ट्रॉन, और जिसका द्रव्यमान सबसे कम है उसकी गतिशीलता सबसे अधिक होगी। गतिशीलता अधिक है तो धातुएं सुगमता से धारा प्रदान करती हैं। यह गतिशीलता के संदर्भ में। यहां पर एक और बात, मैंने परिभाषा देते समय आपसे कहा विद्युत क्षेत्र आरोपित करने पर इलेक्ट्रॉन के अपवहन वेग तथा चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र का अनुपात दिए गए ताप पर नियत होता है, जिसे गतिशीलता कहते हैं, है ना। अब मैंने यहां बोला चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र, तो बच्चों स्थिर विद्युत की में तो मैं कहता हूं कि चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र शून्य होता है, लेकिन धारा विद्युत की में मैं यह नहीं कहता हूं कि चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र, बल्कि मैं बहुत चौड़े धाड़े में खुल के बोल रहा हूं कि चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र। तो सब स्थिर विद्युत की यानी स्थिर आवेश में चालक के अंदर वास्तव में विद्युत क्षेत्र शून्य होता है। धारा विद्युत की अलग चीज है। अगर अभी भी आप चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र शून्य मानते हो तो फिर स्वाभाविक है मुक्त इलेक्ट्रॉन चालक के अंदर विभवांतर के कारण, विद्युत क्षेत्र के कारण गति नहीं करते, इसका मतलब, और गति नहीं करते तो फिर धारा की उत्पत्ति कैसे हो सकती है? तो सब अब धारा विद्युत की में चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र शून्य मानना संभव नहीं है, क्योंकि मुक्त इलेक्ट्रॉन विभवांतर आरोपित करते ही गति करते हैं, तो विद्युत क्षेत्र उन पर बल लगाता है जो अंदर स्थापित हो जाता है, है ना। तो सर धारा विद्युत की में चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र शून्य मानना संभव नहीं है। अब आप सोचोगे कि सर आप तो ये तो कभी क्या कह देते हो, कभी क्या कह देते हो, नहीं, बिल्कुल होश में कह रहा हूं मैं। मैंने जब स्थिर विद्युत की मैं आपसे कहा था तो ये कहा था कि कार पर बिजली भी गिर जाए तो कार में बैठा व्यक्ति सुरक्षित है, ये स्थिरवैद्युतिकी का उदाहरण। लेकिन मैंने ये भी कहा था कि अगर कार के प्लग से दो तार निकाल के कोई टच कर दे तो अंदर बैठा आदमी सुरक्षित नहीं है। तो बिजली गिर जाए दैट इज स्थिरवैद्युतिकी, और दो वायर आप प्लग से निकाल के कार के टच करा दो दैट इज धारा वैधुतिकी। अब अंदर आदमी का बचना संभव नहीं है। तो सब जब आप धारा वैधुतिकी पढ़ रहे हो तो चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र स्थापित होगा। चलो सब ये दो टॉपिक हो गए। अब मैंने कहा कि वीडी के बारे में ऐसे तो मैं कुछ नहीं बोल पाऊंगा। वीडी के बारे में बोलने के लिए मुझे इसको धारा से रिलेट करना पड़ेगा। तो रिलेशन बिटवीन यानी धारा आई व अपवहन वेग वीडी के मध्य संबंध, ठीक है ना। अब मुझे वीडी का महत्व तो समझाने की बिल्कुल जरूरत नहीं पड़ेगी, है ना। अब आप खुद समझ जाएंगे। और अब जो चीज आएगी उसे धारा का बेसिक कहते हैं। इससे आप जचे जो पूछना। ये सब मैंने एक बेलनाकार चालक ले लिया जिसकी लंबाई मैंने मान ली स्मॉल एल, कांटों के बीच दूरी, और काट क्षेत्रफल मान लिया ए, क्योंकि अब धारा की बात कर रहे हैं तो अब इससे सेल अटैच कर देते हैं। ये सेल अटैच करके एक सर्किट बना दिया। ये वी विभवांतर का सेल है, ये धारा आई है ना। अब सब ये सिरा पॉजिटिव है और ये सिरा नेगेटिव है। इसमें एक मुक्त इलेक्ट्रॉन जाहिर कर देता हूं, दिखा देता हूं, है ना। और अब विद्युत क्षेत्र भी आराम से दिखा देता हूं, धन से ऋण की ओर। ये विद्युत क्षेत्र भी मैंने अब निर्भीक होकर दिखा दिया, जो मैंने आपको एक्सप्लेन भी कर दिया, ठीक है साहब। एक आठ क्षेत्रफल इंपॉर्टेंट नहीं है टॉपिक, पर अब ये धारा का बेसिक सामने आ रहा है। इंपॉर्टेंट हो नहीं हो उससे मतलब नहीं है ना, इंपॉर्टेंट जो था वो बता दिया मैंने। तो सब चालक का काट क्षेत्रफल ए, वह लंबाई स्मॉल एल है, दिखा रखी है, ठीक है साहब। यदि चालक के इकाई आयतन में इलेक्ट्रॉनों की संख्या स्मॉल एन हो तो एल आयतन में कुल इलेक्ट्रॉन कितने हुए? एन ए एल। भाई ध्यान से समझना बात को, है ना, छोटी सी बात है, बड़ी नहीं है ना।
एक आर क्षेत्रफल व एल लंबाई का एक बेलनाकार चालक मैंने चित्र में दिखा रखा है। इस चालक के इकाई आयतन में इलेक्ट्रॉन की संख्या, मैं पूरे आयतन में इलेक्ट्रॉन की संख्या नहीं बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं इकाई आयतन में, क्योंकि जब आप न्यूमेरिकल करोगे तो स्मॉल एन के बारे में समझ के रहे ना कि स्मॉल एन वो नहीं है जो आप समझ रहे हो। स्मॉल एन को मैं इसलिए बार बार रिपीट, यदि चालक के इकाई आयतन में इलेक्ट्रॉन की संख्या स्मॉल एन है तो एल आयतन में कुल इलेक्ट्रॉन कितने हुए? एन एल। ये हुए साहब कुल इलेक्ट्रॉन। इसलिए बेलनाकार चालक में कुल आवेश, अब कुल आवेश क्या होता है साहब? कुल आवेश का मतलब हुआ कुल आवेशित कण यानी पार्टिकल इनटू प्रत्येक कण पर आवेश, प्रत्येक कण पर आवेश। बात को समझना, ये तो संख्या है ना। जैसे आपने कहा एन ए एल इलेक्ट्रॉन है, ये तो इलेक्ट्रॉन है। अब जैसे मैं आपसे कहूं दो इलेक्ट्रॉन है, आवेश हो गया क्या? आवेश कितना हुआ? 1.6 point six into ten की पावर माइनस उन्नीस, यानी टू ही वन है। मैंने आपसे कहा सात इलेक्ट्रॉन है, तो क्या ये आवेश हो गया क्या? नहीं, आवेश तो कितना हुआ? एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश 1.6 point six into ten की पावर माइनस उन्नीस होता है, यानी सात ही हुआ। तो आवेश अलग चीज है, संख्या अलग चीज है। दोबारा ध्यान से समझें, कुल आवेशित कण, तो इकाई आयतन में इलेक्ट्रॉन की संख्या एन है, तो एल आयतन में कुल इलेक्ट्रॉन एन एल, एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश इलेक्ट्रॉन के बराबर, तो कुल आवेश कितना हो गया? सीधे सीधे Q is equal to N A L E. ये तो होगी सब एक बात कंप्लीट है ना। इधर का पोर्शन मैं स्पेस लेने के लिए मिटा देता हूं, है ना, है ना। और आवेश अलग चीज होती है, जो मैंने आपको बेहतर तरीके से क्लियर करने की कोशिश की, ये संख्या और प्रत्येक कण पर आवेश इलेक्ट्रॉन। अब सब इलेक्ट्रॉन विद्युत क्षेत्र के विरुद्ध किससे गति करेगा? अपवन वेग से, वो क्लियर हो ही चुका है ना। अब वीडी वेग से इलेक्ट्रॉन को एल दूरी तय करने में लगा समय, कितना समय लगेगा साहब? समय बराबर दूरी बटा वेग, है ना, दूरी बटा वेग। तो दूरी तो ये आपके एल, वेग कौन हुआ? वीडी। ये इतना समय लगेगा। इसलिए बेलनाकार चालक में धारा I is equal to, अब तो सब आप समझ ही गए होंगे, Q upon T।
क्यू का मान तो ये रख दीजिए, ये रख दिया साहब आपने एन ए एल ई, और टी का मान रख दिया एल अपॉन वी डी। ये एल से एल कट गया है ना, पेन चेंज करने पड़ते हैं बच्चों यहाँ पे ताकि आपको सब चीजें साफ दिखती रहे। तो आई बराबर क्या हुआ साहब, N E A V D. ये सब कहलाता है बेसिक कंसेप्ट ऑफ करंट। ये सब यही चीज थी जिसको पढ़ चुकने के बाद हम कहते हैं कि धारा का बेसिक हमने समाप्त कर दिया। ये धारा का बेसिक पढ़ लिया साहब आपने। अब आप इससे बेसिक क्यों कहते हैं, छोटी-छोटी बातों से मैं चालू करता हूं, बात समझा। पहली बात तो यहां पर बहुत सतर्क रहिए कि मैं आपको जब इस चैप्टर के फर्स्ट लेक्चर में कह चुका हूं कि काट क्षेत्रफल के प्रत्येक बिंदु पर धारा समान रहती है, यह मैं बोल चुका हूं। इसका मतलब धारा काट क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करती है, बिल्कुल क्लियर ध्यान रखें, है ना, क्योंकि मैंने फर्स्ट लेक्चर में शुरू में ही बोल दिया था कि अपन डीसी पढ़ रहे हैं यानी दिष्ट धारा पढ़ रहे हैं, तो उसके संदर्भ में आप बिल्कुल क्लियर रहें कि काट क्षेत्रफल के प्रत्येक बिंदु पर धारा का मान एक समान होता है, तो फिर इसका मतलब धारा क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करती। मैं आपको असमान काट क्षेत्रफल में दिखा देता हूं, है ना साहब। ये देखो, ये क्षेत्रफल बड़ा है, ये क्षेत्रफल छोटा है, ठीक है। अब राशियां दिखा देता हूं ताकि आप संतुष्ट हो जाएं। अब धारा घनत्व की बात करते हैं, जे, जे की बात करते हैं, क्योंकि जे बराबर अपन पढ़ चुके हैं आई अपॉन ए, है ना, आई अपॉन ए। तो जहां क्षेत्रफल अधिक है वहां जे कम है, और जहां क्षेत्रफल कम है वहां जे अधिक है। तीसरी बात धारा, धारा अपन कह चुके हैं कि चालक के काट क्षेत्रफल के प्रत्येक बिंदु पर धारा समान होती है, धारा यहां भी आई है वहां भी आई है। अब वीडी की बात करें तो देखो आई क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करता, तो जहां क्षेत्रफल कम होगा वहां वीडी को बढ़ जाना पड़ेगा, और जहां क्षेत्रफल ज्यादा होगा वहां वीडी को घटना पड़ेगा। ये सीन आप अच्छी तरह से समझ लें। जो फॉर्मूला आ रहा है वो कुछ कहता होगा, लेकिन वो जो कहता है उसमें सब सत्यता नहीं होती, क्योंकि वो पूर्वाग्रह से भी ग्रसित बातें है ना। तो धारा काट क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करती है ना, इसलिए जहां काट क्षेत्रफल कम होगा वहां अपवहन वेग बढ़ जाएगा, क्योंकि धारा को तो नियत रहना है, और जहां काट क्षेत्रफल अधिक होगा वहां अपवहन वेग घट जाएगा। अन्य चीजें बताइए, धारा तो दोनों जगह ही समान। अब लास्ट, लास्ट में साहब अगला पेज लेके, है ना, मैं कॉन्सेप्ट ऑफ करंट समझाता हूं, यानी एन ई ए वी डी। इससे हम धारा का बेसिक क्यों मानते हैं तथा वीडी का क्या महत्व है, है ना? तो वीडी का महत्व तो डायरेक्ट दिखाई देता है। I directly proportional to VD, यानी अपवहन वेग बढ़ेगा तो धारा बढ़ेगी, अपवहन वेग डिक्रीज होता है यानी कमी होती है तो धारा में कमी होती है। मूल बात यह है कि I बराबर एन ई वीडी आते ही हम यूँ क्यों समझने लग जाते हैं कि अब हम धारा के बारे में या धारा के संदर्भ में सब कुछ जानने लगे। मैं साहब इसका जवाब आपको शॉर्ट में देता हूँ। धारा का यह फॉर्मूला वह फॉर्मूला है जो आपकी सभी बातों का जवाब देगा। इसके साथ बस वीडी और जुड़ना चाहिए। जैसे मान लीजिए आपने पूछा विद्युत क्षेत्र से क्या धारा प्रभावित है, और प्रभावित है तो विद्युत क्षेत्र के अनुसार धारा में कैसा परिवर्तन होगा। तो सब ये अपना बेसिक है, इसमें वीडी का मान पुट करो तो I is equal to N E A, VD put किया सब E E upon M into tau, यानी I is equal to N E square A tau upon M into E, है ना। अब दिख गया साहब I directly proportional to E, यानी विद्युत क्षेत्र में वृद्धि से धारा में वृद्धि होती है और उसका उल्टा भी सत्य है, यानी धारा विद्युत क्षेत्र से प्रभावित है। बाय द वे आपसे पूछे क्या धारा ताप से रिलेटेड है या धारा पर ताप से प्रभाव पड़ता है? यस, अभी सारे जवाब इसी से मिल जाएँगे। देखो सब, बी में आपको टो दिख रहा है, टेम्परेचर अगर बढ़ता है तो मैंने आपको बताया था टो बराबर V up sorry lambda upon V R M S है ना, तो अपन देख चुके हैं उसी को। टो बराबर लैम्डा अपॉन वी आर एम एस। जब चालक का ताप बढ़ाओगे, ताप बढ़ाने से इलेक्ट्रॉन की गति की तीव्रता में वृद्धि होगी, संकट काल में कमी होगी और टो में कमी होगी, तो I directly proportional to tau, तो टो में कमी होने से धारा में कमी होगी। मेरे कहने का मतलब यह है कि आप धारा के संदर्भ में कुछ भी पूछिए, क्या धारा अलग-अलग पदार्थ में अलग-अलग होगी? Yes, I directly related to N. N का मतलब एकांक आयतन में इलेक्ट्रॉन की संख्या, और हर धातु के एकांक आयतन में इलेक्ट्रॉन की संख्या अलग-अलग है। इसका मतलब हर धातु में धारा भी अलग-अलग है। जो पूछो, आपने बाय द वे पूछा कि धारा का विभवांतर से क्या संबंध है, तो बेलनाकार चालक का काट क्षेत्रफल ए था, कांटों के बीच की दूरी डिस्टेंस बोल दें उसे, वो एल थी। तो ई बराबर अगर अपन लिखें तो ई बराबर क्या लिखेंगे, V upon D, D की जगह कांटों के बीच की दूरी एल, बी में रखो, बी से I is equal to N E square A tau upon M, और ये आपने रख दिया ई की जगह V upon L, I directly proportional to V। इसे आप ओम्स लॉ के नाम से जानते हो। धारा का बेसिक ये चीज भी प्रूव करता है। तो मेरे कहने का मतलब है कि I बराबर N E A V D के साथ VD को ध्यान रखो और आपके सारे जवाब लेते जाओ। आपने पूछा मोबिलिटी यानी गतिशीलता से धारा का क्या संबंध है, तो इसलिए मैं इसको बेसिक कहता हूं कि यह फॉर्मूला हर बात का जवाब देने में सक्षम है। अब जैसे गतिशीलता से धारा का क्या रिलेशन है, या रिलेशन भी है कि नहीं है, और है तो किस तरह का रिलेशन है, दोनों बातें है ना। अब क्योंकि गतिशीलता से रिलेशन, तो हमने वीडी बराबर पढ़ा था म्यू ई, ये वीडी बराबर पढ़ रखा है गतिशीलता में। इसमें रखो साहब ए में, ए से एम में रखा अपन ने I is equal to N E A, VD की वैल्यू क्या रख दी अपन ने, mu E, I directly proportional to mu, और mu directly proportional to one upon M, ये अपन पहले पढ़ चुके थे पिछले लेक्चर में, है ना। तो अब आप देखो बाकायदा, है ना, सॉरी इसी लेक्चर में पढ़ा है। अब आप बिल्कुल क्लियरली देखो, गतिशीलता बढ़ेगी धारा बढ़ेगी, गतिशीलता से रिलेशन ये सब इक्वेशन के फॉर्म में आ रहा है।
आवेश वाहक से भी रिलेट कर लो, द्रव है, ठोस है, गैस है, अर्धचालक है। सबसे लाइट वेट, सबसे हल्का आवेश वाहक चालकों के पास है, इलेक्ट्रॉन, मुक्त इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कम है तो चालकों में गतिशीलता ज्यादा होगी, और गतिशीलता ज्यादा होगी तो चालकों में अन्य पदार्थों की तुलना में धारा अधिक होगी। तो बच्चों अभी जैसे ये अपन ने कंसेप्ट खत्म कर लिया, एक दो छोटे मोटे न्यूमेरिकल नेक्स्ट लेक्चर में अपन पुट कर देंगे। लेकिन मेरा ये कहना है कि अब आप कोई सी भी चीज, प्रतिरोध पढ़ोगे आप नेक्स्ट में, तो रेजिस्टेंस का बेसिक भी इसी से निकलेगा। ये देखो निकल गया ना ओम्स लॉ। तो मेरे कहने का मतलब है थर्टी परसेंट करीब जो चैप्टर है वो इस पे फोकस है, है ना। और अब आप समझ गए होंगे कि इससे धारा का बेसिक रूप क्यों कहते हैं या कंसेप्ट ऑफ करंट इसे क्यों कहते हैं। सीधा सा रीजन है, आप कुछ भी पूछो, पहले आप इतना नहीं जानते थे। पहले मैं आपसे पूछा क्या ताप से धारा प्रभावित है, आप नहीं बता सकते थे। इसके आने के बाद आप बता सकते हो कि हाँ ताप से धारा प्रभावित है, प्रभावित है। और भी यही नहीं जो मेरे पास क्वेश्चंस हैं, और भी आपकी जिज्ञासा हो सकती है, आप या तो हमें बताओ, है ना। इसके लिए हमने आपको साफ किया रखा है कि आपका कोई भी डाउट्स है, आपको कोई भी क्वेश्चंस चाहिए, DPP चाहिए, सॉल्यूशन चाहिए, मोशन लर्निंग ऐप डाउनलोड करो आप, हम आपको सब लाइव समझाएंगे, उसके कोई चार्जेस नहीं है, ये प्रीवियसली कहा गया है, है ना। तो सब इसके धारा के बेसिक कहने के पीछे रीजन है, ये सभी के जवाब देने में सक्षम है। तो बच्चों बस आज इतना ही, नेक्स्ट लेक्चर में कुछ एक इसके एक दो न्यूमेरिकल डाल देंगे और नेक्स्ट लेक्चर से प्रतिरोध चालू हो जाएगा। Thank you, thank you very much.
आशा करता हूं हमारे टॉप एजुकेटर का यह लेक्चर आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर भी करिए, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है और सही बताऊं तो पुण्य भी मिलता है। मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.